Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, AstraZeneca की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। और guys, audited financial result out हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में twenty four rupees पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। और गाइज नंबर लैक्स में पहले क्वार्टर एंडेड को कवर करेंगे। इनकम 391.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 316.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 292.7 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम इंक्रीज किया। एक्सपेंसेस हुआ 337.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 295 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 229 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन था। लेकिन एक्सेप्शनल आइटम्स में मार्च 23 क्वार्टर 40 करोड़ का खर्च हुआ था, इसके कारण प्रॉफिट वापस से रिकवर किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 54.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 20.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 23.32 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 39.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 15.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 17 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट यहाँ पे इंक्रीज हुआ और ईपीएस है 15.79 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम में 1330.3 करोड़ का, 23 में 1029 करोड़ का इनकम इंक्रीज किया और एक्सपेंसेस हुआ 1127 करोड़ का, 23 में eight hundred fifty four point sorry eight hundred sixty four point seven crore का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। एक्सेप्शनल आइटम से 16.4 करोड़ का गेन हुआ, जबकि पिछले क्वार्टर साल मतलब 23 में 40 करोड़ का खर्च हुआ था। इसके कारण कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट 219.6 करोड़ का और 23 में 134 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 161.5 करोड़ का, 23 में 99.2 करोड़ का इंक्रीज देखने को मिल रही है। ईपीएस 64.8 रुपीज का 23 से इंक्रीज किया। तो गाइस क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, कंपनी का रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रही है कंपनी का इनकम प्रॉफिट में। और यहाँ पे जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है 17% का इस बार जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर से बहुत स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। और सब्सटैंशियल 29% का रेवेन्यू जो है सो ऑपरेशन से इस बार जनरेट किया, बहुत ही 29% का इंक्रीज किया इस बार रेवेन्यू। अर्निंग पर शेयर भी 63% का जो है सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखने को मिला, बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिल रही है। और यहाँ पे एक अपडेट आया कि इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर है डॉक्टर संजीव पंचाल, जो कि कंट्री प्रेसिडेंट और मैनेजिंग डायरेक्टर है, इनका कहना है कि 24 जो है सो इस कंपनी का मतलब कि 24 का जो फाइनेंशियल ये one of the strongest year है इस कंपनी के लिए, इस मतलब कि इस कंट्री में इनके लिए। और यहाँ पे मतलब कि इमेंस प्राइड भी है, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस में जो है प्राइड देखने को मिल रहा है, इमेंस ले रही है। और astrazeneca जो प्रोडक्ट सेल है फर्स्ट टाइम क्रॉस किया 1000 करोड़ मार्क को, फर्स्ट टाइम क्रॉस किया, जो कि टोटल रेवेन्यू 1300 करोड़ का इस बार ऑलमोस्ट देखने को मिला, 29% का जो सो इस साल ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिला फाइनेंशियल। और अगर हम इसके शेयर की बात करें तो twelve thousand two hundred ninety six rupees पे क्लोज किया। और गाइस कंपनी का जो रिजल्ट है 5:30 में इसका रिजल्ट पब्लिश किया गया और बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट और जीरो पॉइंट एट सेवन परसेंट का लॉसेस है आज के दिन। वन मंथ में 2.2 परसेंट का प्रॉफिट और सिक्स मंथ्स में 23.2 परसेंट का प्रॉफिट। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। गाइस बहुत ही स्ट्रॉन्ग इस बार रिजल्ट पेश किया और फंडामेंटली भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग था, आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, फ्रेश एंट्री। और अगर आप एवरेज करना चाहते हैं तो आप होल्ड करना चाहते हैं तो आप होल्ड भी कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.